Hello everyone, good afternoon and welcome back to my new blog. और अभी दोपहर का टाइम हो रहा है और अभी चार बजे का टाइम हो रहा है, तो बस ये टाइम ना आराम करने का होता है, लेकिन आज मुझे थोड़ा सा काम है तो इसलिए बस मैं आराम नहीं कर रही हूँ, बस अपना काम करूँगी। रियान गया हुआ है ट्यूशन अभी, तो आज मुझे काम है। एक तो आटा ख़त्म हो गया है तो मुझे गेहूँ बनाना है और खोया रखा हुआ है तो उससे कुछ बनाना है, क्योंकि अभी ये घर में नहीं थे, बाहर गए हुए थे, तो दूध बहुत सारा बच रहा था, तो फिर मैंने खोया बना दिया था। तो अब मैं खोया से कुछ बनाऊंगी, तो मैं सोच रही हूँ Gulab jamun बना दूँ।
तो सबसे पहले गेहूं बनाऊंगी मैं, और ये धुला हुआ साफ़ गेहूं है, बस इसको थोड़ा सा चेक करना होता है, इसमें कंकड़ वगैरह तो नहीं है। और एक दो महीने से रखा हुआ है तो कीड़े वगैरह भी देखना होता है, क्योंकि ना जब ज़्यादा दिन का रखा रहता है ना तो कीड़े हो जाते हैं। तो यहाँ मैंने फ़र्श पे गेहूं को फैला लिया है इस तरह से, और फ़र्श एकदम से साफ़ है। और अब इसको बैठ के यहाँ पे मैं चेक कर लूँगी और जो कंकड़ वगैरह होंगे वो हटा देंगे, और इसके बाद इसको वापस से उसी बोरी में भर लेंगे। तो बस जल्दी से मेरा काम हो गया था, और बस ज़्यादा मैं लेके नहीं जाती हूँ, दस या पंद्रह किलो गेहूँ लेके जाती हूँ, और इतना मेरा बहुत चल जाता है, एक से डेढ़ महीने चल जाता है। तो यहाँ मैं गेहूँ बना के रख दूँगी, जब भी ये फ्री होंगे तो इसको पिसवा लाएंगे। और यहाँ पे गेहूँ पिसवाना बहुत बड़ा टास्क होता है, कोई कोई पीसता है, कोई नहीं पीसता है। और बस इसके बाद मैं आ गई हूँ किचन में, और अब मैं यहाँ पे चाशनी रख दूँगी बनने के लिए। तो मैंने ली है आधा किलो चीनी, खोए के हिसाब से मैंने ऐसी ले ली है अंदाजे से। और इसमें डालेंगे डेढ़ गिलास पानी, और बस अब चाशनी बना लेंगे और इसको पकाएंगे दस मिनट। दस मिनट में चाशनी बन जाती है। और यहाँ मैंने इस कटोरी में ली है दो चम्मच सूजी ली है, इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है और इसको रख देंगे फूलने के लिए। तो जब भी Gulab jamun बनाए तो थोड़ी सी सूजी को समय पहले फूलने रख दें और इसके बाद ही उसको खोए में मिलाएं। तो यहाँ पे देखिए मैंने खोया ले लिया है। अब इसको खूब रगड़ना है, जो हथेली का नीचे वाला पार्ट है उससे इसको इस तरह से रगड़ना है ताकि जो खोया है वो एकदम से सॉफ्ट हो जाए, मुलायम हो जाए। और जब खोया मुलायम हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे सोडा, खाने वाला सोडा डाला है मैंने एक चुटकी। और इसके बाद इसमें डालेंगे सूजी जो मैंने फूलने रखी थी। तो सूजी को मैंने अंदाजे से डाला हुआ है क्योंकि कोई मेजरमेंट नहीं है, खोया जितना था उसी हिसाब से मैं मिला रही हूँ सारी चीज़ें। और इसमें मैंने डाली है दो से ढाई चम्मच मैदा मिला ली है, क्योंकि जो मावा है वो गीला था, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट था, तो इसलिए इसमें थोड़ा सा मैदा ज़्यादा डलेगा। बस सारी चीज़ें डालने के बाद अच्छे से मिलाना है और इसको खूब रगड़ना है ताकि सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएं, तभी Gulab jamun एकदम से परफेक्ट बनेंगे। तो इस तरह से बनाएंगे ना Gulab jamun आपके कभी ख़राब नहीं होंगे। अगर आपके Gulab jamun में अंदर गुठली पड़ती है तो इसमें ना लोई में बीच में आप किशमिश रख लो या चिरौंजी रख लो, कभी भी गुठली नहीं आएगी। तो फ़िलहाल मैं कुछ नहीं रख रही हूँ, बस इसी तरह से बनाऊँगी। और देखिए एकदम से परफेक्ट Gulab jamun बनेंगे। चाशनी को मैंने छोटे से बर्तन में बनाया था तो इसलिए मैंने इसको बड़े भगोने में कर दिया है, क्योंकि जब इसमें Gulab jamun डालेंगे ना तो वो थोड़े से फूलेंगे और जितना बड़ा बर्तन होगा उतने अच्छे Gulab jamun बनेंगे। चाशनी बन गई है, बस चाशनी को 10 मिनट पकाना था, बस थोड़ी सी चिपचिपी रखनी है चाशनी और चाशनी बन के रेडी हो जाती है। और अब यहाँ मैंने कढ़ाई में ऑयल डाला हुआ है, कोई भी कुकिंग ऑयल डालो या घी डालो जिसमें भी आपको सेकना है। तो यहाँ मैं दो तीन पहले सेक के देखूँगी कि सही से बन रहे हैं या नहीं बन रहे हैं, तब जाके मैं बाकी के सेकूँगी। और ये देखिए एकदम से परफेक्ट Gulab jamun बन रहे हैं, कोई इसमें कमी नहीं है। और अब इसके बाद इनको डाल देंगे चाशनी में। अगर इनमें कोई कमी होती तो उनको हम सही करते, लेकिन हमारे जो Gulab jamun है एकदम से परफेक्ट हैं। और अब हम बाकी के Gulab jamun सेक लेंगे। तो इनको धीमी आंच पे सेकना होता है, थोड़ा सा टाइम लगता है और इस तरह से इनको घुमाते रहेंगे। हमें ऑयल को घुमाना है ताकि जो Gulab jamun है उनका एक जैसा कलर आए। और देखिए Gulab jamun सेक गए हैं। अगर आपको डार्क रखना है तो आप डार्क रख सकते हैं। और इसके बाद इनको डाल देंगे चाशनी में और इसी तरह से सारे Gulab jamun बना लेंगे। और जब किचन में कुछ बनाते हैं ना तो किचन फिर से फैल जाता है, तो बस पहले मैं किचन समेटूंगी और जितने भी बर्तन थे वो सब मैंने सिंक में रख दिए हैं। और इस टाइम रियान भी आ गया था तो इसको पीना था नारियल पानी, तो बस यहाँ मैं इसको नारियल पानी दे रही हूँ। और ये वही नारियल हैं जो मैं मंडी से लेके आती हूँ और मंडी में ना बहुत सस्ते मिलते हैं।
चलिए ये तो बन गए हैं। और यहाँ पे रख दी मैंने चाय, तो यहाँ पे चाय बन रही है। चाय का टाइम हो गया तो मैं चाय बना रही हूँ। और रियान भी ट्यूशन से आ गए हैं। क्या कर रहे हो तुम? पेपर खत्म? खत्म? अब बस लास्ट रह गया। अब तो रियान के तो मजे ही मजे हैं। अब दे तो भाई Gulab jamun बन गए हैं और यहाँ पे मैं बना रही हूँ बढ़िया सी चाय। चाय पी लेते हैं क्योंकि चाय का हो गया टाइम। अगर मैं अभी थोड़ा सा बैठ जाऊंगी फिर आवाज़ आएगी भाई चाय बना दो, तो मैंने साथ के साथ यहाँ पे चाय रख दी। और यहाँ पर जितने भी बर्तन थे दोपहर वाले वो सारे मैंने धुल दिए हैं। और बस चाय पियेंगे और फिर देखते हैं ये कब फ्री होते हैं। फिर हम लोग जाएंगे आटा पिसवाने। आटा बिल्कुल ख़त्म हो गया है, है ही नहीं आटा, आटा है ही नहीं। अगर आज आटा नहीं पिसेगा ना तो आज रोटी नहीं बनेगी,
हम्म।
देख लेना। थोड़ा सा बचा है इसमें, हो जाएगा अभी के लिए।
हो जाएगा इतना।
हाँ अभी के लिए हो जाएगा, फिर कल
एक दिन के लिए हो जाएगा।
हाँ अभी शाम को हो जाएगा। कल सुबह क्या खाओगे फिर?
कल सुबह क्या खा लोगे फिर?
दूध दलिया।
दूध दलिया खा लोगे? पेट भर जाएगा? या खिचड़ी बना देंगे? तुम खा लोगे, पापा तो नहीं खाएंगे ना,
पापा तो नहीं खाए।
उनको तो रोटी चाहिए। तो आटा पिसवाने जा रहे हैं।
तो यहाँ पे बन रही है चाय और अभी मैं जो Gulab jamun मैंने बनाए हैं वो मैं निकालूंगी कटोरी में और सबसे पहले भगवान जी को भोग लगा देंगे और इसके बाद मैं रियांत को दूंगी क्योंकि रियांत मांग रहा है Gulab jamun, तो इसीलिए सबसे पहले मैंने भगवान जी के लिए निकाल दिए हैं और भोग लगा दिया है। और यहाँ पे चाय भी बन गई थी तो बस चाय मैंने छान ली है और इनको चाय दे दी है। और रियांत को खाने थे Gulab jamun, तो बस इसको मैं Gulab jamun दे दूँगी। और यहाँ पे देखो ये टेस्ट कर रहा है और बहुत ही अच्छे बने हुए हैं Gulab jamun, कोई कमी नहीं आती है अगर आप इस तरह से बनाओगे तो। इनकी चल रही थी ऑफिस की मीटिंग, तो मैं अपनी चाय लेके आ गई हूँ बालकनी पे। तो बस यहाँ बैठ के मैं अपनी चाय पी रही हूँ, बहुत ही अच्छा लगता है शाम के टाइम मेरी इस वाली बालकनी पे।
टाइम हो रहा है पौने सात बज रहे हैं और शाम की जो पूजा थी वो मैंने कर ली है और बस आटा पिसवाने जाना है और इसके बाद मैं खाना बनाऊंगी। और अभी इनका ऑफिस का काम चल रहा है, जब फ्री हो जाएंगे तब हम लोग जाएंगे आटा पिसवाने। तो भाई देखो अंधेरा हो गया है और ना सारे पेड़ पौधे मेरे सूख गए हैं। अब मैं ना नए पौधे लेके आऊँगी। ये एक दीपक, घी का दीपक मैं तुलसी माता को लगाती हूँ और ये वाली तुलसी सूख गई है और इसमें ना पत्ते आने लगे हैं, तो दो तुलसी ज़रूर लगाना चाहिए घर में। तो मैंने ना दो पेड़ लगा रखे हैं तुलसी के, तो एक ये रहा और एक ये रहा। ये देखो रियांत उठा रहा है बोरी, कितना काम करता है मेरा बच्चा। अरे बस रहने दो, मैं उठा लूंगी रियान, रहने दो रियान, रहने दो। देखो कितना काम करता है मेरा बच्चा।
ऊपर से नीचे तक लाना तो आसान है, बस यहाँ लिफ्ट से गाड़ी तक ले जाना थोड़ा सा मुश्किल लगता है। और ये भारी वज़न उठाती नहीं है क्योंकि कमर में इनका दर्द रहता है, तो इसीलिए डॉक्टर ने मना किया हुआ है भारी सामान उठाने के लिए। तो यहाँ मैं और रियांत लेके जा रही हूँ। हाँ थोड़ी सी हेल्प कर देते हैं, लेकिन ये बीच में रियांत आ रहा है, इसको बड़ा शौक लग रहा है। तो ये गेहूँ की बोरी को रखेंगे गाड़ी में और इसके बाद जाएंगे हम लोग चक्की।
भैया आटा पिस जाएगा? आटा पिस जाएगा? अभी दे दोगे? नहीं, हम हमारा है गेहूं, आपको पीसना है। वो मिल जाता है। ये देखो एकदम फ्रेश गेहूं है, एकदम से साफ। तो ये इनसे गेहूं लेके यहाँ पिसवा लो। ये देखो ये जा रहा है किसी का ऑर्डर।
तो जब मेरा गेहूँ ख़त्म हो जाता है ना, तब हम इन्हीं से ख़रीदते हैं और इन्हीं से पिसवाते हैं। तो भैया आटा पिस के आ गया है और रियान सो गया था गाड़ी में, इसको पता ही नहीं है कि आटा पिस गया। और इधर मैं बना रही हूँ खाना, तो आटा मैंने लगा लिया है और मैं बना रही हूँ पराठे, ट्रायंगल शेप के पराठे हैं। और यहाँ बन रही है भिंडी, करारी करारी भिंडी। ये देखो खूब करारी करारी हो गई है, बिल्कुल तवा भिंडी हो गई है। वाह, बहुत अच्छी बन गई तो, करारी करारी। तो हमारा डिनर हो गया है और अभी टाइम हो रहा है दस बज रहे हैं रात के। और किचन का सारा काम हो गया है, किचन मैंने साफ़ कर दी है, बर्तन सारे धुल गए हैं और अपना जो डिटॉक्स वाटर है वो भी मैंने बना दिया है और उसमें मैंने डाला है चुकंदर और आंवला। तो कभी मैं खीरा भी डाल देती हूँ और चुकंदर आंवला भी डाल देती हूँ, कभी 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 ग्रेप्स डाल देती हूँ, कभी ऑरेंज डाल देती हूँ। तो इस तरह से ना फ्लेवर चेंज करते रहते हैं तो बढ़िया लगता है पीने में। और ये जो वाटर है बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये रहा मेरा डिटॉक्स वाटर जिसमें मैंने डाला है चुकंदर और आंवला। तो चुकंदर तो आप लोग जानते ही हैं कितना फ़ायदेमंद होता है। तो ऐसे चुकंदर ना खा नहीं पाते हैं, तो इस तरह से इसको पानी में डाल दो और ये बहुत अच्छा डिटॉक्स वाटर बन जाएगा। और इसको मैं रख देती हूँ टेबल पे। तो इसको मैंने रख दिया टेबल। सारा काम हो गया है और इसी के साथ मैं अपनी इस वाली वीडियो का कर रही हूँ यहीं पे एंड। तो ये था मेरा आज का वीडियो, कैसा लगा? अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियोस को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care, good night.